Hello friends, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गूगल error 404 not found के बारे में। इसमें क्या होता है कि जैसे हमने Blogger को कनेक्ट कर लिया अपने डोमेन से, बट जब आप सिर्फ डोमेन का नाम लिखते हैं तो हमें ऐसे एरर आता है। अगर मैं HTTPS लिखूँगा, लाइक HTTPS मेरे वेबसाइट का नाम, जैसे मैं ये देखिए, तो HTTPS के साथ जब मैं वेबसाइट का नाम लिखता हूँ तो मेरी वेबसाइट चल पड़ती है। बट अब हमारा इशू होता है कि जब हम सिर्फ डोमेन नेम लिखते हैं, सिर्फ डोमेन नेम, तो हमें 404 का एरर आता है। तो आज की वीडियो में बताऊंगा कि उस इशू को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल इशू है फ्रेंड्स। इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है। इसके लिए जैसे जहाँ पर आप जहाँ पर आपका blog बना हुआ है, आपको अपने Blogger में जाना है, जो आपका Blogger का अकाउंट है वहाँ पे जाके आपको सेटिंग्स में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है आपको आपका blog एड्रेस दिखाएगा इस तरह से। तो हमने एडिट पे क्लिक करना है और एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है, ये देखिए जैसे ये 404 सिर्फ डोमेन नेम पे आ रहा है और ये HTTPS से चल रहा है मेरी वेबसाइट। तो अभी यहाँ पे क्या करना है हमें, यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिख रहा है redirect hosting tuition dot com to W W dot hosting tuition dot com, आपका डोमेन नेम को WWW पे रीडायरेक्ट करना। तो यहाँ पे हमें टिक लगा देना है। यहाँ पे टिक लगाने के बाद आपको सेव चेंजेस कर देना ताकि जब भी आपका सिर्फ डोमेन नेम लिख के आप टाइप करो तो वो जो है आपकी वेबसाइट को ओपन कर दे। तो ये देखिए जैसे मैंने यहाँ पे रीडायरेक्ट पे क्लिक करने के बाद ये मैंने सेव कर दिया और सेव करने के बाद ये अभी हमारा सेव हो रहा है। तो सेव करने के बाद अभी हम चेक करेंगे कि हमारी वेबसाइट चल रही है कि नहीं। तो मैंने क्लिक किया यहाँ पे एक बार फिर से, तो अभी देखिए मेरा जो डोमेन है लोड हो रहा है और ये मेरा वेबसाइट ओपन हो गया सिर्फ और सिर्फ वेब अपना डोमेन नेम लिखने पर भी। तो इस इशू को हम इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो आज की समझ आ गई है, बहुत छोटा सा इशू है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम एक नए टॉपिक के साथ। और नेक्स्ट वीडियो आएगी जब मेरे सब्सक्राइबर्स 500 तक हो जाएंगे। Okay guys, have a nice day, bye.